हेलो, गुड मॉनिंग दोस्तों, 7 अपरिल 2019 की प्रिलिम्स अपरिटर स्रीज में आपका स्वागत है आज गे इस डिसकस्न में हम 6 अपरिल की न्यूज हैं उनको गवर करने वाले हैं क्योंकि कल हमने डिसकस्न है वो नहीं की थी सेकंड स्टेट्मेंट ये कह रहा है कि युनाइटेड अगेंस रेबिज ये कोलब्रेशन है डबलो एचो का जो के कोमन स्टेट्जी को लेके आता है ताकि जो हुमन डेथ हो रही है रेबिज से इसको जीरो पर लाया जासके 2030 तक हम ये पूछा कि कौन सा स्टेट्मेंट यहां पर इनकरेक्ट है देखो ये दोनों के दोनों स्टेट्मेंट है वो बिल्कुल सही है रेबिज अएक वायरेस की वजए से होता है और यहमन लेक ट्रोपिकल डेजीज है इसके साथ इस सेकंड स्टेट्मेंट भी सी है कि 2030 तक एक farming है farming festival sorry इसके बार में आपको बताना है कि कौन सी community से बिलोंग है वो करता है दोको यह missing community है उससे basically बिलोंग करता है तो यह आपको factual information ध्यार में रखनी है next जो हमारा question है उसमें हमें दो statement दिये गए और हमें आपे correct को identify करना है पहला statement यह कह रहा है कि universal health coverage है वो सभी लोगों को चाहिए को इसी community का हो या फिर किसी भी समुदा कि हम बात कर लें या फिर किसी भी edge का हो सभी को health service है quality health service हो प्रोड़ाइट करवाने के लिए है बीना कि किसी financial head burden के या फिर बिना किसी financial मतलब ऐसा नहीं कि इसको financial पैसे वगरा देने पड़ेंगे वालब free में उसको financial support वगरा की ज़रूद नहीं होगी उसको health coverage यहां पर provide करवा जाएगा second statement यह कह रहा है कि achieving जो universal health coverage है वो one of the key target of sustainable development एजेंटा 2025 अब हमें correct statement यहां पर identify करना है त लेकिन second statement गलता है क्यों क्योंकि आपको बता है कि sustainable development goal के target है वो तो 2030 के है ना कि भई 2025 के तो इसलिए statement यहां पर गलता है वो हो जाता है next question है इसमें हमें correct statement identify करना है कि इसको लेके petroleum and explosive safety organization PESO जो firecrackers वो पटाके बगर होते हैं वो भी basically इसी के द्वार regulate है वो कह जाता है पहला statement यह है कि Ministry of chemical and fertilizer के अंतरगत आता है Second statement यह कह रहे कि इसका headquarter goal गता में देखो पेसो है यह बिल्कुल सही है कि Ministry of chemical and fertilizer के अंतरगत आता है बड़ इसका headquarter goal गता में नहीं नाक में है तो इसका second statement हो गलत हो जाएगा first हो यहाँ पे सही है तो इसका answer हो जाएगा C only one next question हो है Ecomark के एक certification mark है जो कि किसके दोरा issue कह जाता है देखो जो Ecomark certification procedure है यह Bureau of Indian State के दोरा issue है वो कह जाते है तो इसका answer यहाँ पे C होगा next देखते हैं आजगी हमारी news मलब कल चाहतारी की जो news हो पहला article हो हो है purchasing managers index को लेकि क्या है यह देखते हैं तो purchasing managers index यह पी एमाई जो index है यह एक indicator है कि भाई जो company है या जो भी एक तरीकी service provider है उसकी health कैसी है उसकी economic health कैसी है कहते हैं कि भाई इस company हालर डामा डोल चल रही है काफी खराब है उसी तरह कि जो company की हालर रेंकिंग चेक के जाते हैं कि इसके अंदर किसी का काम वगरा हो रहा है कैसी यहाँ पे बोलनेगी economic health कैसी है profit में लोस में जा रही है इन सब के लिए यह index जारी किया जाता है important बात यह है कि है manufacturing sector और इसके साथी service sector दोनों के लिए जारी किया जाता है यह effect यहाँ पे ज़्यादा important है company की जो current business जो condition है कि company की decision making कैसी है इसके साथ यह company का analysis कैसी है company के जो processing managers है वो किस तरह गए है इन सब का पता चलता है जो को UPC आपे question एक तो ऐसे पूछ सकती है कि purchasing managers index है वो manufacturing sector के लिए जारी किया जाता है नहीं भई इसमें service sector भी include है वो होता है अब important बात ही कि purchasing managers index कोन publish करता है जो को यह index publish किया जाता है US basic institute आजिसका नाम है supply management institute for supply management ISM इसके द्वार है index यह जारी किया जाता है next जो article हो है section 35AA of banking regulation act दो को धान में रखना UPSC के question पूछ ती है कि यह बार पहले भी पुनों ने पूछे है जो section जो banking regulation act का section 35AA है वो banking regulation act है जो कि empower करता है central government को कि वो RBI को issue direction जारी कर सकती है banking companies के लिए कि जो company bankrupt होने वाली है फिर insolvenancy condition में आ गई है उस company को लेकर government bank को बोल सकती है RBI को बोल सकती है कि भई आप इसको लेकर insolvenancy and bankruptcy जो procedure है उसको start कीजिए अब यहाँ पर UPSC को directly ऐसे question पूछ सकती है कि section 35AA है वो supreme court को मरलब power देता है कि वो RBI को strict direction दे नहीं भई यह central government को empower करता है कि आप RBI को direction दे सकते हो कि भई जो company खराब भारत में उसको insolvenancy resolution है उसके तैथ start procedure की जासके तो यह context था उसको लेकि भी news है वो आई थी बाकी तो देखो context दिया गया है कि RBI को guideline जारी की गई थी RBI ने guideline जारी की तो देखो RBI के पास authority है वो तो हमने हापे discuss कर लिया कि central government के पास authority होती है वो RBI को guideline जारी कर सकती है ना कि Supreme Court वगएरा के पास तो उसी को लेकि न्यूज थी तो हम इसके भारे में धान रखना है next जो article हो है Asian Development Outlook 2019 देखो यह है basically Asian Development Bank के दोरे outlook report index जारी किया जाता है इसमें यह बतायागा कि जो Asia की growth rate है वो 2018 में 5.9% से growth हो रही थी 2019 के अंदर 5.7% से वो 2020 में 5.6 के according growth rate है वो होगी तो देखो data दिया गए इंता important नहीं है बट इसमें इंडिया को लेकि कुछ बात की गई है तो यह में भी खही काम है वो आ सकती है इसमें एक आगए है कि इंडिया की growth rate है ना इसे अंडिया की growth rate आउट्लूक रिपोर्ट के दायत 2019 बीस में इंडिया की growth rate 7.2% से growth rate GDP बढ़ेगी इसी के साथ यह बात की गई है कि जो 2021 में इंडिया की growth rate है वो 7.3 के साथ से बढ़ने वाली है इसके बाद में यह बता है कि देखो inflation की बात है तो average inflation है वो इंडिया के अंदर financially है 2019 का जो half है फेस्ट half है इसमें लगबग 4% के आसपास रहेगी इसके साथ ही RBI है वो lower policy rate लेके चलेगी ताकि credit को बढ़ाए बढ़ाए जासके मतलब loan वगएरा market में ज़्यादा ज़्यादा मिले liquidity ज़्यादा हो ताकि business ज़्यादा ज़्यादा stable के जासके अब हम बात करते हैं ACN Development Bank को लेखे देखो ACN Development Bank का ना यह 1960 में बना गया था एक financial institute के तोर पे इसका motto यह था कि ACN Countries के उपर focus ज़्यादा के ज़्यादा सके अब यूपे सी दखो यहाँ पर statement फोड़ा ऐसा देख सकते हैं कि only ACN Country वगएरा नहीं भई इसका motto यह था था तो ACN Country के तरफ रुजान ज़्यादा हो इसके लिए मैंली श्टार्ट किया गया था इसका एक्टिव फोर्म ही है आया था headquarter इसका Philippines के Manila में है इसका जो official है हम बात कहें जो ACN Development Bank है यह United Nation का एक observer है यह आपको धान में रखना है अब देखो कही बार UPC पूछते कि इसका जो voting rate का scenario के हैं ACN Development Bank का देखो ACN Development Bank है इसमें पाउर है वो जापान के पास है क्यों उसने इपना ज्यादा पैसा है यहाँ है इसके बात में USA 3rd नमर पे चायना और 4th नमर पे इंडिया और 5th नमर पे उस्टेलिया तो यह basically ACN Development Bank के बारे में fact है नेक्स जो आर्टिकल है वो है कि मिला किसको है दूसरी बात ही है कि यह जो अवार्ड है ना कि किसी भी देश के राष्टर देख सको है हैड को मिलता है यह ध्यान में रखना है किसी इंडियूजल वैसे normal person को नहीं मिलता मलब जो भी किसी कंट्री का है उसको यह अवार्ड दिया जाता है और इस बार यह अवार्ड है यह भारत के प्रधान मंत्र को मिला है दूसरा इसमें एक factor कि दान रखना है कि ऐसा नहीं है कि क्यों लिए इंडिया में sorry, Asia के अंदर भारत के प्रधान मंत्र को दिया गए है इससे पहले भी चाहिना है बाकी दर कंटीज को भी ये अवार्ड UAE की तरफ से दिया जा चुका है तो ये आपको जाने में आखना है बेसिकली जो जाये थे ये फाउंडिंग फादर थे United Emirates अरब गे इसलिए उनी की आदमी अवार्ड है वो दिया जाता है इससे इंडिया और हम बात करें UAE के बीस में रिलेशन है बाई लेटर रिलेशन है वो बढ़ेंगे और दोनों के इनटीज के बीस में और भी ज़्यदा रिलेशन प्रकार्ड है वो होंगे तो यह कुछ फेक्ट है जिनको हमने हावे कवर किया है नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो एक्चुली गिद या वल्चर को लेकर है देखो इंडिया में वैसे तो गिद की नो परजातियां पाई जाती है बढ़ हमें सारे की सारे डटनी नहीं है अब भी एक तो एक बेजूर वल्चर या बेजूर जो गिद की परजाती है न्यूज में थी मैं लिए धान रखने की वल्चर की जो नो परजाती इंडिया में पाई जाती है इनमें ये नॉर्मली क्रिटिकली इंडेंजर लिस्ट में है ये धान में रखना है और गिद की सबसे दाद जो problem है कि इसके लिए से death हो रही है वो है diclofenic diclofenic एक दोवाई होती है जो कि जो जानवरों को दर्द कम करने के लिए दी जाती है नहीं pan killer के तोड़ पे होता क्या है कि कई बार जानवरों को जब pan killer दे दी जाती है और उसके लाद उनकी death हो जाती है तो उस condition में अगर गिद उनको खा जाते है उन जानवरों को तो गिद के जो liver या गिद की हम बात करें गुर्दे होते है इनको यह effect है वो करती है और इसलिए गिद की भी death हो जाती है तो इसलिए इस डियकलोफिनिक दवाय को ban भी किया गया काफी जगह पे पर फिर भी इसका illegal use होता रहता है और उसके जैसे गिद की संख्या काफी कतेजी से कम है वो हो रही है तो यह ध्यान रखना है कि IUCN में की जो rate list के अधार पे सब इंडर बेल्ड वल्चर है यह भी critically in gender list में ही आता है तो यह कुछ जो news थी नहीं आपे cover किया तो यह थी आज गी हमारी complete news एक बार हम जल्दी से ही revise कर लाते हैं सबसे पहले आज हमने purchasing managers index discuss किया इसके बाद में हुने RBA का जो section 35 double है उसको यहाँ पर cover किया कि central government RBA को insolvency bankruptcy को बेले के guideline जारी कर सकती है इसके साथ ही हमने Asian development outlook report के बारे में जाना कि Asian development bank के द्वार report जारी की जाती है इसके साथ ही हमने जायद medal के बारे में discuss किया कि भारत के प्रदान मंत्र को यह award दिया जा रहा है और इसके साथ ही Indian जो वल्चरे इंडियन जो गिदगी पर जाती है इन के बारे में कुछ स्वेक्ट यहां पर कवर की तो फिलाल इतन नहीं thank you thank you very much for discussion